यह है भारत का प्रसिद्ध औषधि वाला पेड़, जिसका नाम है हरड़। हरड़ के नाम से इस पेड़ को जाना जाता है, जिसका उपयोग हमारे भारतवर्ष में लंबे समय से अपने सेहत के लिए किया जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये पेड़ दिखा देती हूँ। यहाँ पर एक मंदिर है हरजू देवता का। इसके पास ये मेडिसिनल प्लांट है। ये देखिए, ये चौड़ी पत्ती वाला मेडिसिनल प्लांट। इसकी हाइट है लगभग 22 फीट। इससे भी ऊँचे पेड़ होते हैं। ये देखिए, यहाँ पर जो मंदिर है, यहाँ पर सात काउंट किए मैंने, सात पेड़ हैं। पूरे भारतवर्ष में लगभग लगभग सभी जगह यह पाया जाता है। लोअर हिमालयन रीजन पे यह पाए जाते हैं, जहाँ पर थोड़ी गर्मी हो, सब ट्रॉपिकल रीजन ट्रैक पर यह पेड़ पाया जाता है। औषधि से भरपूर लगभग सभी बीमारियों में इस पेड़ से प्राप्त एक फ्रूट है, जिसको हरड़ कहते हैं, उसका उपयोग होता है। इसलिए इस पेड़ को चिकित्सा का राजा भी माना गया है। तो कैसे इसका उपयोग होता है, इसके उपयोग से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, कब इसमें फ्लावरिंग होती है, कब फ्रूटिंग होती है, यह जानने के लिए देखते रहिए आगे को मेरा वीडियो। मैं हूँ Deepa Dasila Bisht, अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज हम बात करेंगे फेमस मेडिसिनल प्लांट ट्री, जो अभी मैंने बताया हरड़।
अलग अलग भाषाओं में से अलग अलग नामों से जाना जाता है। हरड़बट्टा, हरेड़ा, हिरड़ा, हरीतिका और इससे भी और अलग अलग नाम है अलग अलग जगह पर अलग अलग नामों के नामों से यह जाना जाता है। तो देखिए इसकी लीफ लंबी डार्क ग्रीन कलर की और एकदम पेड़ स्ट्रेट है। ये छाल वाला ब्राउन कलर का छाल इसमें है। आजकल मार्च का महीना है। इसमें फ्रूटिंग जो है लगभग लगभग समाप्त हो गई है। इसमें कल परसों तक कुछ बहुत फ्रूट्स बचा, बचे थे। अभी दो चार और दिखाई दे रहे हैं। वो सारे गिर गए। मैच्योरिंग टाइम आ गया है। इसके बाद अब मई, अप्रैल और मई में इसमें पल्लवन हो जाएगा और फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। जो मंजरी है, उस रूप में फ्लावर निकलते हैं। जैसे आम में मंजरी निकलती है, इसमें भी मंजरी के रूप में फ्लावर्स निकलते हैं छोटे छोटे श्वेत कलर के और थोड़े से येलो येलो कलर के निकलते हैं, रे टाइप के। उसके बाद इसमें फ्रूटिंग होती है शीतकाल में, जाड़े में इसमें फ्रूटिंग होती है तो ये फ्रूट कलेक्ट करने का टाइम जो है वो है जनवरी टू मार्च। मार्च तक इसमें आप फ्रूट्स को कलेक्ट कर सकते हैं। देखिए ये गिरे हैं, कुछ फ्रूट्स नीचे मैं दिखाती हूँ, पेड़ के नीचे ये फ्रूट्स गिरे हैं, गिर के काले पड़े हैं। कुछ इमेच्योर ही गिर गए थे और कुछ मेच्योर होके गिरे, कुछ थोड़ा लास्ट में जो बचे हैं उसमें थोड़ा हवा चल जाती है या बारिश हो जाती है। ये देखिए बहुत सारे गिरे हैं। यहाँ पर उतना लोग समझते नहीं हैं कि इसकी वैल्यू क्या है, इसको कलेक्ट किया जाए और इसका उपयोग किया जाए भरपूर। तो इस अब मैं बताती हूँ आपको, ये देखिए ये ये कितने टाइप के और कब कब गिरते हैं फ्रूट। मैंने बताया जनवरी से मार्च तक इसमें कलेक्ट करने का। ये देखिए थोड़ा पतझड़ भी हो रहा है, निकलते रहते हैं नई पत्तियाँ और पुरानी पत्तियाँ गिरते रहते हैं, पतझड़ होता रहता है। तो इस टाइप से देखिए ये हरड़ के फ्रूट में दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए ये है हमारी इमेच्योर बेबी हरड़। सीड लगने से पहले ये जब गिर जाते हैं तो इसकी भी मेडिसिनल वैल्यू है। सीड लगने से पहले गिर जाते हैं तो छोटे छोटे ये हरड़ फिर काले पड़ जाते हैं जब इनमें इसका ही अधिक यूज़ करते हैं। बेबी हरड़ इसे कहते हैं, बाल हरड़ के रूप में इसे जाना जाता है। और उसके बाद जब सीड लग गए और अच्छे से मेच्योर नहीं हुए हैं तो उसे पीली हरड़ कहते हैं। देखिए येलो येलो वाला पीली हरड़ ये कुछ टाइम पहले गिरे होंगे और पीला पीला इसका भी उपयोग किया जाता है सुखाकर। उसके बाद है मेच्योर, ये देखो बड़ी हरड़, ये साइज़ में भी बड़ी होती है, पानी में अगर डुबाएंगे तो ये बिल्कुल डूब जाएगी, वेट भी ज़्यादा है। इसमें जो सीड होता है वो मेच्योर हो जाता है। उसके बाद सीड को अगर हम बो दें तो नया सीडलिंग उगाता है, नया प्लांट, बेबी प्लांट बन जाएगा। आप उसे कहीं शिफ्ट कर दीजिए और लगा सकते हैं। सब ट्रॉपिकल रीजन पर ये बहुत अच्छे से फलता फूलता है। थोड़ी गर्मी वाली जगह चाहिए इसको। जो इसकी नेटिव कंट्री है वो फ्रॉम पाकिस्तान, पूरे एशिया में ये पाया जाता है। फ्रॉम पाकिस्तान, इंडिया, चाइना और नेपाल में यह मिलता है। और आयुर्वेद में इसका बहुत अच्छा, ये सारा गिरा है देखो, आयुर्वेद में पहले से ही इसका उपयोग किया गया है। आप सभी लोग जानते होंगे, हरड़ का जब आपको कफ हो जाता है, खांसी हो जाती है तो इसका उपयोग किया जाता है। यहाँ पर लोकल वाले अन्य भी इसके उपयोग हैं, जैसे वात, कफ, पित्त को शरीर में यह बैलेंस करता है। और इसके अलावा इसमें विटामिन्स पाया जाता है, प्रोटीन्स पाया जाता है और मिनरल्स में इस, इसमें पाए जाते हैं copper, manganese, potassium, iron, phosphoric acid भी इसमें पाया जाता है, सक्सिनिक एसिड इसमें, क्विनिक एसिड इसमें पाया जाता है। तो आप किसी भी, कोई भी अगर आपको बीमार है तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है, एंटी फंगल प्रॉपर्टी है, एंटी इन्फ्लेमेशन और <clears throat> एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी इसमें है। ये सारे गुण इसमें हैं मौजूद। इसके अलावा एचआईवी रोधी ये है, इसमें बहुत सारे बीमारियों का एक इलाज है। हरड़ को लिया जाता है, चाहे आप इसको पाउडर फॉर्म में लीजिए या फिर जैसे आपके आसपास है तो इसी रूप में आप ले लीजिए। अगर छोटे बच्चों को अगर खांसी हो रही है तो दूध में इसको या तो पकाया जाता है या फिर दूध में घिस कर इसे पिलाया जाता है। उसकी कफ है, जुकाम है, फीवर है, सब उतर जाता है। इसका जो टेस्ट है, फ़र्स्ट फ़र्स्ट में बीटर लगेगा आपको, थोड़ा कड़वा सा, उसके बाद ऐसा भी नहीं है, न खट्टा भी नहीं है, मीठा भी नहीं है। जो भी इतना सारी प्रॉपर्टीज़ इसमें है, कुछ ना कुछ आपके बॉडी में इसको मिलता है। अगर आप इसे डेली सेवन करें कुछ दिनों तक, आपकी बॉडी डिटॉक्सीफाई हो जाएगी। पूरे जो शरीर के अनचाहे जो मटेरियल हैं, जो अनचाहे चीज़ें हैं अनडिजायरेबल, वो उस पूरे शरीर से बाहर निकाल देता है। पूरी बॉडी डिटॉक्सीफाई हो जाती है। तो इस प्रकार से आप अपनी सेहत का ध्यान रख सकते हैं। तो देखिए, बहुत बड़ा पेड़ है। ये मंदिर की वजह से हरजू देवता का यहाँ पे मंदिर है। पल बढ़ रहा है, फल रहा है, फूल रहा है और जो स्थानीय लोग हैं, इनका काम, इनके काम आ रहा है। अगर इसको कलेक्ट किया जाए, बेबी हरड़ मार्केट में मिलता है तो लोग इस पर, इस ओर ध्यान दें, इसकी खेती करें। इसमें ज़्यादा मेंटेनेंस की आवश्यकता भी नहीं है। जहाँ का क्लाइमेट इसके लिए सूटेबल है, वहाँ के लोग इनके पेड़ लगा सकते हैं और बेनिफिट ले सकते हैं। अब इसको कैसे चूर्ण बनाया जाता है, कैसे उपयोग किया जाता है, इसके बारे में हम बताएंगे। ये है, इसको सुखा दिया। अगर ये अच्छे से सूख गए, उसके बाद इसको धो के आप इमाम दस्ते में कूट के या मिक्सी में पीस के इसके सीड को अलग कर देना है सबसे पहले। फिर उसके बाद इसको पीस के चूर्ण बना लीजिए और एयर टाइट डिब्बे में रख लीजिए। गर्म पानी के साथ आप सेवन कर सकते हैं, जिसको कोई भी बीमारी हो। आपको खांसी है, जुकाम है, फीवर है, या फिर आपको कोई स्किन डिजीज़ है, वो सारा जैसे आपको जैसे खुजली वगैरह है, दांत खास खुजली, वो भी दूर हो सकता है। सफ़ेद दाग अगर किसी का है, उस पर भी इसका लेप लगाया जा सकता है। तो किसी भी बीमारी का इलाज इससे होता है। आयुर्वेद में इसका उपयोग लोग करते आ रहे हैं। तो हमें ऐसे औषधि युक्त पेड़ों का संरक्षण करना चाहिए और उपयोग करना चाहिए। आज की वीडियो यहीं तक।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और इस ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए भेजते रहूँ। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।